Salman Khan इस वक्त खासा सुर्खियों में है। 14 अप्रैल की सुबह 5 बजे उनके घर के बाहर फायरिंग हुई। इस मामले में पुलिस के हाथ कई सारे सीसीटीवी फुटेज लगे। इसमें उन दो संदिग्धों की तस्वीर मिली है। हमलावर बाइक से आए थे। इस मामले में मुंबई पुलिस की जांच जारी है। इस गोलीबारी में गैंगस्टर रोहित गोदारा का नाम भी सामने आया। लेकिन आपको बता दें कि सलमान खान पहले बॉलीवुड स्टार नहीं है जिन्हें जान से मारने की धमकी मिली। इससे पहले भी फिल्म इंडस्ट्री में कई ऐसे स्टार्स हैं जो ऐसे हालातों का सामना कर चुके हैं। लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं शाहरुख खान की। साल 2014 में शाहरुख खान को भी धमकियां मिली थी। underworld डॉन रवि पुजारी ने बॉलीवुड सुपरस्टार को धमकी भरे संदेश भेजे थे। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि शाहरुख खान की फिल्म हैप्पी न्यू ईयर के लिए पुजारी अपना हिस्सा मांग रहा था। वहीं कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया गया कि पुजारी का कहना था कि शाहरुख खान मुफ्त में विदेश में एक म्यूजिक प्रोग्राम में भाग ले। नंबर 2 आमिर खान। आमिर खान को भी ऐसी ही धमकियां मिल चुकी हैं। सत्यमेव जयते का पहला सीजन रिलीज होने के बाद आमिर खान को जान से मारने की धमकियां मिली थी। इस वजह से उन्होंने 10 करोड़ रुपए कीमत वाली एक नई बम bullet proof car Mercedes Benz S600 खरीदी थी। नंबर 3 राकेश रोशन। ऋतिक रोशन ने साल 2001 में कहो ना प्यार है से सिल्वर स्क्रीन पर डेब्यू किया। इसने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। लेकिन फिल्म के रिलीज के तुरंत बाद उनके पिता और फिल्म डायरेक्टर राकेश रोशन पर हमला हुआ। 21 जनवरी 2000 को राकेश को मुंबई के सांता क्रूज पश्चिम में तिलक रोड पर उनके ऑफिस के पास दो हमलावरों ने गोली मार दी थी। दागी गई दो गोलियों में एक उनकी बाईं बांह पर लगी तो दूसरी उनकी छाती पर लगी। उन्हें नानावती अस्पताल ले जाया गया था। इसी के साथ बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार को भी कुख्यात underworld गैंगस्टर रवि पुजारी से जान से मारने की धमकी मिली। इसके अलावा एक्ट्रेस कंगना रनौत को भी धमकियां मिल चुकी है। एक्ट्रेस को जान से मारने की धमकी मिलने के बाद सरकार ने कंगना रनौत को Y+ security दी थी।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।